नमस्कार फ्रेंट्स मैं आपका मित्र आपका सखा आपका फ्रेंड कमल लंदलाल आप सभी दर्शोकों का हर्दे का भिनन्दन करता हूँ हमारी खास प्रस्तुति वास्तु की बात कमल लंदलाल के साथ में इस प्रोग्राम का उदेश है आपके जीवन को सरल सुखम और सफल बनाना एस्टो तक पर एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो आपके जीवन में पॉजिटर बदलाव लेके आता है इसलिए यूट्यूब और फेस्बुक पर एस्टो तक को लाइक करें सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो शेयर करें आज का विशेश टॉपिक वास्तू की बा आपको इसके तत्य भी बताऊंगा और इसके पीछे के सत्य भी बताऊंगा और ये भी बताऊंगा कि वास्तू एस्ट्रोलजी अमंगलिम से आप कैसे अपने घर में छोटे-छोटे चेंजिस करके आप इस प्रॉब्लम को दूर कर सकते हैं हम जानेंगे इसके कारण और करे की जगह प्लेस करने की एक थियोरी देते हैं कालपुरु सुधानत के नुसार कुंडली का सात्वा भाव कुंडली का आठ्वा भाव और कुंडली का बार्वा भाव फिसिकल रिलेशन्शिप का भाव कहे जाते हैं। relationship जब इन तीन भावों के अंदर गड़बड़ी होती है या तीन भाव के स्वामियों अगर पीड़ित हो जाते हैं तो मेल या फीमेल में sexual weakness आने लगती है अब हम एक शब्द का इस्तमाल करते हैं sexual weakness उसका अर्थ क्या है क्या सरफ मेल में ही होती है बिलकुल नहीं किसी भी तरेक्य की किसी प्रकार से किसी व्यक्ति के प्रती आसिक्ति या उसकी अनिच्छा आपको sexual weakness की तरफ बढ़ा देती है ऐसा कब होता है और किन contact बनाने के प्रती अगर इच्छा ना हो तो उसे भी sexual weakness के form में ही लिया जाता है sexual weakness मेल के अंदर दो तरीके से आती है इच्छा का ना होना और non working condition होना इच्छा का ना होना मानसिक तौर पर ठीक किया जा सकता है प्रडक्शन का ना होना या utility का ना होना एक biological कारण हो सकता है अब हम दोनों ही कारणों पर चर्चा करेंगे ऐसा क्यों होता है जब कभी भी सात्मे भाव का स्वामी अगर हद से जादा पीड़ित हो जाए तो ऐसी स्तितियाती की व्यक्ति के मन में भोग का भाव खतम होने लगता है और ऐसा तब होता है जब सात्मे भाव के अंदर केतू या गुरू जसा कोई प्लैनेट आ जाए तो व्यक्ति भोग के प्रति डिसिंट्रस दिखाना शुरू कर देता है जब कुंडली में आठमे भाव का नाचरल लॉड यानि की मंगल अगर किसी भी तरीके से र फिजिकली तोर पर केपिबल नहीं होता फीमेल फिजिकली तोर पर केपिबल नहीं होती विकॉस ओफ पेइनफुल कोईशिट यानि की किसी भी तरीके के दर्द का एसास होना और उससे अपने आपको जुदा कर देना जो है ये मंगल के कारण होता है अगर कुंडली के सामने डिसिंट्रेस्ट की कंडिशन आ जाती है पती यां पतिनी से दोनों के विवहार में और सेक्शुल वीकनेस नहीं सरफ फिजिकल एलिमेंट है ये मेंटल एलिमेंट जादा है जिसका सबसे बड़ा प्रॉब्लम है मंगल का बुद्ध से पीडित हो जाना क्योंकि आपस म भारी हो जाए और दक्षन दिशा हलकी हो जाए तो व्यक्ति के दामपत्य सम्मंद सेक्शुल रिलेशन्शिप उसके वाइप से या उसके हजबन से बिगड़ना शुरू हो जाते हैं बात करते हैं ब्रहस्पती की और शुक्र की जब आपके घर की नौर्थीस्ट के अंदर प्रोब्लम्स आजाएं तो व्यक्ति को सबसे जादा प्रोब्लम स्टार्ट हो जाती है डिस इंट्रेस्ट की शुक्र कुंडली के अंदर आपके जननांग का कारण है अगर शुक्र किसी भी तरीके से केतु के साथ इन्वाल हो जाए यानि कि आपके घर की साउध साउधिस्ट डिरेक्शन के अंदर अगर आप मंदिर बना लें तो निश्चत रूप से ऐसी प्रोब्लम आती है पती-पत्नी के बीच में फिजिकल इलेशन्शिप नहीं बन पाते हैं इसलिए कभी भी रसोई घर में मंदिर ना मना है जिन घरों के अंदर अगर केतु साउ जरू हो जाता है जिन घरों के अंदर किसी भी तरीके से इमली नीम्बू या जंगली बेर का पेड़ अगर घर में है वहां पर पति-पत्नी के बीच में फिजिकल इलेशन्शिप में कमी आ जाती है इसलिए जंगली पेड और नीम्बू या खटे पेड जो खटे फल देते हैं जैसे कि इमली हो गया अनार भी हो गया इसके साथ साथ में नीम्बू हो गया अगर इस तरीके के आपने लगा लिए तो भी प्रॉब्लम हो जाती है और स्पेशली जब ये साउथ इस्ट डिरेक्शन में या इस्ट डिरेक्शन के अंदर ये पेड़ आ जाए बहुत सार बहुत बार देखा गया कि व्यक्ति की जा जाती है और सबसे जादा मेल की दिखने शुरू हो जाती है मेल वीक्नेस के लिए आपको घर की साउथ डिरेक्शन को चेक करना होता है अगर मेल में सेक्शवल वीक्रेस टार्ट हो गई है तो आप यह चेक किजेगा को पानी का न अगर आपके वाश्रूम में टॉइलिट में अगर लीक कर रहा है घर की साउथ डिरेक्शन के अंदर तो मेल के अंदर हंडेट परसंट सेक्शुल वीकनेस आना शुरू हो जाएगी बात करते हम शुक्र की जो सबसे जादा इंपॉर्टन प्लाइनेट है इस पूरे चार्ट क अंदर वो यह है कि अगर शुक्र किसी भी तरीके से पीडित है घर की साउथ इस्ट डिरेक्शन पीडित है अगर वहां से बद्बू आ रही है तो शुक्र हंडेट परसंट पीरित होगा और शुक्र जो है वो वीर्यका स्वामी कहा गया है और शुक्र का संबंध होता है श शुक्रानु हो से अगर व्यक्ति शुक्र वीक का व्यक्ति अगर अपने घर के अंदर बहुत जादा धार्मिक चितर रख देता है तो व्यक्ति के सेक्शुल संबंद बिगरना शुरू हो जाते हैं उसका अब हम उसका बताएंगे निवारण क्या है आपके घर की साउथ इस् स्तमाल या साउथ इस्ट डिरेक्शन के अंदर आपके बहुत ज़्यादा डबों का स्तमाल खाली अगर पड़े में हूँ या उस जगह बहुत ज़्यादा इंधन पड़ावा बहुत ज़्यादा गैस के सिलेंडर्स पड़े में हूँ तो ऐसी प्रॉब्लम जेनरेट होना हो जाती है अगर आपके किचिन के सिंख रेगुलरली लिंक कर रही है और आपके घर का डस्ट बीन अगर साउथ इस्ट डिरेक्शन में पड़ावा है किचन में और वो स्टिंक कर रहा है तो भी ऐसी प्रॉब्लम आती है क्योंकि वहाँ पर शुक्र राहू से पीड़ित हो होना है वहाँ पर खुश्बुदार दीपक जलाया जाए रेगुलर बेसिस पर और आप अपने घर को कैसे सुंदर और सौम्य बनाएं साथ का साथ के अंदर इस प्रॉब्लम को भी सॉल करें एक वाटर का बॉल ले ले कांच का बॉल और उसके अंदर आप पांच फूल बहुत अच्छे हो गया पति-पत्नी के बीच में प्रेम बढ़ गया है साउथ इस्ट कोने के अंदर एक ऐसी चीज है जो आपको बहुत अच्छा रेजल्टे दे सकती है वो है दीपक का जलाना आपका जो बेड्रूम है उसके अंदर अगर आप चमीली के तेल का दीपक औ अंदर हमेशा खुश्बुदार तेल का ही दीपक जलाना चाहिए यहां पर घीका और अन्य दीपक नहीं जलाने चाहिए और इन चीजों को और थोड़ा सा बैटर बनाने के लिए आप अपने कमरे के कलर को लाइट ब्लू कराएं और डार्क ब्लू कलर के पड़े लगाएं क्रिस्टल के बारादाने आप किसी भी नाच्रल वाटर में डाल करके कांच की वोटल में डाल करके और आप अपने घर की साउथ वेस्ट डिरेक्शन के अंदर प्लेस करेंगे तो यहां पर आपके सेक्शुल एलेशन्शिप और सेक्शुल वीकनेस जो है वो खतम हो करेंगे आज के लिए बस इतना ही वास्तु की बात कमल नंदलाल में वास्तु की बात कमल नंदलाल के साथ में हम कल एक और टॉपिक को वास्तु को लेकर आप से मिलेंगे तब तक के लिए मुझे आगया दीजे नमस्कार